आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नमस्कार मैं हूँ गौरफ स्रीवास्तो और प्राइम डिवेट में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है जिसमें तमाम तरह के मुद्दे जोलन्त है पर मुद्दों की बीच में कुछ मुद्दे ऐसे होते हैं जिन पर चर्चक करना बहुत आवस्चक होता क्योंकि इन मुद्दों का सीरा जुराव आम जन्ता से हैं और साथी साथ यह मुद्दे मुलबूर्श सब्राओं से जोड़े मुद्दे होते हैं इसलिए इन पर अगर परवरतन भी होता है अगर इनको अपडेट भी किया जाता है या इनको बहतर किया जता है तो निश्ची रूप से यहां पर जन्ता को लेकर यहां पर एक आम सहमती बननी बहुत जरूरी है आज को जो मुद्दा है वो बहुत महपूर्ण है क्योंकि लगातार मुद्दे पर सियासर होनी शुरू हो गई है हाला कि जिस बर्क के लिए मुद्दा लाया गया है वो बर्क का फिराल कुछ समर्थन भी मिलना है पर कुछ लोग इस पर राजनीती भी करना सुरू कर चुक की सर्वें को मुद्दा है हालाकि यहां पर जो हमारा एक सोच है सोच यह कि अगर कि गनी स्कूलों की बैहतर की लिए प्रियास किया जा रहा है अगर मदर्सों का सर्वे कर उनको बैहतर करने का प्रियास चाए बध कि पच्चे अक्टूबर से कारवाई होगी और देखा जाएगा कि कहां पर कितने मदर्से हैं उनको चला कौन रहा है विचातर कितने हैं सिच्छा कैसी मिल लिए इंफरा कैसा है तमाम तरह की जो एक गाइडलाइन से उनके तहत इन सारे मदर्सों का सर्वेग किया जाएगा अगर इस से किसी का सोचन के कारण या सोचन के बिंदू कारण या सोचन के एक पटकटा के कारण अगर ऐसा किया जा रहा तो नहीं रूप से हम इसका फुल का विरूट करेंगे अगर हम बात करें तो यहां पर उत्ता पुरे देश में एक नहीं ब्योस्था औलागों होने जा रही है पिम श्री स्कूल और बच्चे पढ़ते हैं यहां पर लाई जा रही है और सबसे एंटूर बात ही है कि अगर में मदरसों की चर्चा करूं तो 16,465 मदरसे हैं और लबा लबा जो अनुदान दिया जाता है वो लबा लबा 560 मदरसों को मिलता है और पिछले 6 साल से इन मदरसों को सूची में साम मदरसों में कम बच्चे जो गरी मसलान के बच्चे पढ़ते बाकि जो उच्छी सच्छा वाले बच्चे है जो सच्छा में वो अच्छे इसकूर में जाते हैं फिराल मैं आपको बतादू कि यहां पर प्रावंधि नर्यन मोदी राजपत का नाम जो करता पर पत्किया गया निताजी सवास्चन बोस की पितमा का भी अनावरान यहां पर किया गया और करतब पत्र रखा गया है नाम जो राजपत होता था कल से लोगों के लिए खुल जाएगा जो राजपत होता था उस राजपत का नाम अब करतब पत्र कर दिया गया है और और साती साथ करतब का बोपात जिसमें हजारों भीड जबान ने अपनी जिन्दगी कुर्बान कर दी भारण को अजार कराने में और तमाम ऐसे युद्ध रहे जिसमें आज भी लोग जानते हैं कि हमारे देश के भीड जबानों ने किस तरह बरजन किया और अपनी जान की आहूती लेने से पीछे नहीं रहे हैं फिराल करतब पत से हमें रेखा किस तरह से राजपत को करतब पत कर दिया गया है और यह लाइब हम पिसाना देख रहे हैं दिली से जहांपर पिरामांती नरेन मुरी द्वारा सेंटल विष्टा को गर्ण किया गया और जो पत था उस पत का नाम राजपत से करतब पत कर दिया गया है और एक सपत के मार्ध्यम से हमको आंगे बढ़ना है इसलिए राजपत को यहां पर करतब पत का नाम दिया गया है हलाकि राजपती इस पर भी होने शुरू हो गई है फिराल बूर चर्चा का विशाए नहीं हो हम देख रहे हैं पर प्राम नर्दी नरेन मोरी निताजी करने के लिए हमाई साथ मेहमान जुड़ चुके हैं और अगर मैं आपको मेहमानों से रूबरू करा दूं तो फिराल चर्चा जो मुद्दा है वो आपको बता दिया कि अवा पर उलाटन तो हुआ है पर यहां पर चर्चा का मारा जो मुद्दा है वो मदर्सों के सर्वे को लेकर है पीम सिरूव इसकुल की सुरूबात हो रही है इसकुलों को बैतर करने का प्रयास हो रहा है मिड़े मील की बाद भी होती है बच्चों को यहां पर बसता कौपी किताब और यूनिफरम के बार होती है और मुद्दा बहुत एहम है उस पर चर्चा करने हमां से मिमान पर रखेंगे आप सभी मेहमानों का बहुत स्वागत है तो जो पहला हमारा सवाल रहेगा वो प्रवक्ता बाजपास से रहेगा असुनि भाई यहां पर जो एक अप्ग्रेशन किया जा रहा है चीजों को बैतर बनने की सुरूबात की जा रही है जहां इतरब के इन सरकार स्कूल की सिरुबात करने जा रही है बहुत बड़ा पजट है 14500 स्कूल हर बिलाक में स्कूल पहला चरण रहेगा और अंतरास्टी इस्तर की सुब्ध है यह विचार मिंदू है उस पीम स्कूल की जो नाका तो वही उत्तापने से हैं उनको बहतर तरीके से अपग्रेट करन सौपी जानी है पर इस पर राजनीती जो शुरू हो गई है बाजी होते हैं मिनी एनरसी है इस तरह के बाजी क्या मानते हैं और इस सर्वे से दर्द क्यों है सरकार का विरोध करने को लेकर है कि सरकार कोई काम करें जी तो विरोध के लिए विरोध किया जाता है वो वैसी जी हमेशा चर्चा में बने रहना चाहते हैं मुस्रिमों के नेता बने रहना चाहते हैं लेकि मुस्रिम ही उनको नेता मानने के लिए तयार नहीं होते हैं समस् का रिजल्ट अब देखने को मिल रहा है इस समय देखिए पूरे देश में चाहें वो अर्थवेउस्था के रूप में हो सामरिक हो प्रिदेश नी की हो हर तरफ से देश मजबूत हुआ है और उत्तर प्रदेश उसमें एक साहभागी अस्थान रखता है आज अब ही आपने ब आनुदान मिला है बाहर से और खाने पे खर्च जो है वो 50% हो गया है अभी आपने भी बताया कि यहां के मदरशे में लोग यह कह रहे हैं कि अब जो अच्छे मुला आना लोग कह रहे हैं जो पढ़ने वाले जो अच्छे लोग है मतलब जैसे जो सम्पने लोग हैं वो तो उसमें खाने का भी खर्च कम हुआ और पैसा दस जार करोर कहा गया इसका पता लगाने के लिए यह सब चीजे की जा रही है कि आखिर क्यों ऐसे मदर्सों में क्या हो रहा है अब दो चार चीजे बताएंगी जो टीम जो गठित हो रही दस सितंबर से ही गठित हो रही है य इसकी आमदनी का सुरूत क्या है बिल्डिंग अपनी है कि नहीं है कितनी संख्या है चात्र चात्राओं की टीचर की संख्या कितनी है यह पांच अक्टूबर तक रिपोर्ट बनाई जाए अब उत्तर प्रदेश सरकार ने कई मदर्सों में साइंस और इंग्लिस अचरोय कि उतना ही अदिक्षण का इस हम और आपनी सब्सक्राइब और सरकार यह कह रही है कि सिर्फ दीनी सिख्छा मज़ आप जरूरी है कि हर बैक्ति अपने यहां कि साफ नी सिख्छा जाने अपने जड़ों को जाने मगर उसके साथ वो अन भी सोय पर भी कंप्ट्रूटर हो गया मैंस हो गया अंग्रेजी हो गया सब पर लोग जो है कंट्रोल रखे और हर बच्चा पढ़कर निकले यह उत्तर प्रदिय सरकार की बहुत अच्छी पहल है बिरोध होने दीजिए इसका जब रिजल्ट आएगा तो पता चलेगा कि यह क्या था अच्छे के लिए था या बुरे के ठीक है हमासा नितिन सिंग यारव समाई पाटी जुड़े कि क्या रही है तो एक चीजिक करदें घौरो जी आप तो बाढ़ बार कह रहे हैं कि सरकार जो है प्लियम स्री के मात्यम से चौदा आजा नए स्कूल खोलने जा रही है जी बहुत के सब्सक्राइब नए स्कूल नहीं खोलेंगे जी वो जो पराने स्कूल है उनको बेहतर करेंगे जैसा दिल्ली का माडल आप लोग लेते हैं आहमाधी पार्टी के लोग बता से मैंने जा रही है उसी तरह उसको कर नहीं है और दूसरा यह जांच की बात हो रही है बिल्कुल अगर कहीं मदर्सा हो यह सरसो तिसोज मंदिर स्कूल हो कहीं भी अगर कोई अनिमित्ता है जी तो उसकी जांच हो जाने चाहिए इसमें कर दिक्कत नहीं है लेकिन इसी मजहाब को टार्गेट करके सिर्फ और बदनाम करने की साजिस से अगर आप जांच कर रहे हैं तो मुझे लगता यह निन्दनी है एक बात है दूदरा जैसा कि अभी मारे त्यागी जी कह रहे थे कि मदर्से में भी बाकी अन्ने सिच्छाएं पड़ाई जानी चाहिए जिससे कि तो अभी मैं दस मेंट पहले ही आ अभी रिजर्ट आया है तो यहां पर अच्छे अगर काम हो रहा तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है अगर मदर्से बच्चे टॉप कर रहा है तो सच्छा बैस्ता को और मजबूट किया जाए जाए मैं उसके लिए उस बच्चे को बढ़ाई देता हूं इसका मतलब सिर्फ ज जो अब दूसरी तरीके घटना है मैं उसका चिकने करना चाता हूं ऐसी घटना होती है उनको इस तरीके ट्रेनिंग भी जाती है तो वह एक बदनाम करने जैसी चीज अगर मुझे लगता है तो यह ठीक नहीं है तो यह ठीक नहीं हो रहा हूं अभी चागी जी बताएंगे अगर आप सायो कर रहा है तो डाउट किस बात का भई अभी बता देंगे जी हम लोग की उस तरीके के इस्टेमाल नहीं करते हैं तुरह तुरह अब आपधी जंटा पार्टी का मैं कहें देता हूं भाटी जंटा पार्टी का एक स्था के सिदे स्लोगन में अधरसे में आतंग वादी बनाए जाते हैं यह आधी आतंग बर बाद यहां पर आतेंबारी बनाने बायन कौन देडिया भई? यही सोग तो चाहिए भई समझाधी पार्टी का सही होग है बसरत है कि खिलाब लेता हो साही साभिया पर लेता है बहुत अच्छी आपर कर देने चाहिए जैंजे बाकी बताएंगे मारे से इसका अलब ठीक है अमाचाभ प्रवक्ता आमनी पार्टी में इम्रान भाई बैठी का धुसरी बात जहां टक जो प्रकरणद चल रहा है मदरसों का किस मनशा के साथ किया जा रहा है ये अभी अश्विनी शाही जी ने अपने एक स्टेटमेंट के जरीए बता दिया अगर वाकई मदरसों का को मौडनाईज करना है मदरसों को ठीक करना है तो बिल्कुल ऐसे फैसले का स्वागत है लेकिन अगर उसके पीछे गंदी ओजी सियासत है जिससे सरांध की बद्बू आए तो उसकी निश्चित रूप से आलोचना होनी चाहिए अभी शाही सहाब ने कि स्टेटमेंट दिया कि मदरसों में कैसी तालीम जिया ते उससे अवी तक क्या होता था वो आँचा कहे कौन रहा है मदरसों को टारगेट कोन कर रहा है कि जिसकी पार्टी की नेता बच्चों का अपरहन करते हुए पकड़े जा रहे है propor दो जो अपरहन में शामिल है मदर्सों में क्या होता और क्या नियुत है अब आ रहा हूँ अगर मदर्सों को अच्छे करने के नियसे ये कर रहे हैं तो बिलकल साइक है लेकिन अब बाप बताइए 62 महीने हो गए भारती जनता पाइटी की जो किंदर में सरकार बैठी है 62 महीने से उन्होंने मदरसा के उन सिखशकों की तनखाह नहीं दी है जो आधुनिक सिखशक है आधुनिक सिखशक में खाली मुसलमान नहीं है मैं आपको बता दूँ उसमें साइंस पढ़ाने वाले और मैस पढ़ाने वाले वो टीटर हैं जो मेजॉर्टी से भी आते हैं हिंदू भाई भी उसमें अध्यापक के रूप में कार कर रहे हैं लेकिन 62 महीने से जादे का वक्त हो गया है उनको केंदराइश नहीं मिला है केंदराइश सरकार की तरफ से जो सेलरी का पार्ट आता है तो क्या नियत है इनकी असपष्ट पता चल संदे में आ जाता है क्योंकि यह अपने सरकारी स्कूल पहले ठीक कर लें जिसमें सारे बच्चे पढ़ा है तो संदे इस वजे से आ रहा है कि उत्तर प्रदेश में 26,000 से जादा सरकारी स्कूल बंद हो गया है आज उत्तर प्रदेश के प्राइमरी स्कूलों की हालत यह है क कहीं पर बिना सिख्षक के सकूल चल रहा है हुँसे कहीं पर गुड़ कर राम था यह आपटर आरे आए उत्तर प्रदेश के अंदर आप देखे रोज एक मज़ेदार स्कूल निकल के आ आ रहे हैं कहीं रसोये इसकूल चला रहे हैं, कहीं पर एक सिक्षक है बेचारा, वह आफिस की फाइल ये गूमता रहता है, कभी BSA किया कभी यहां कभी तो पता चला कि वहां पर माली से ही स्कूल चलवाय जा रहा है तो कम से कम पहले सरकारी स्कूलों को ठीक कर लें, फिर मदर्सों की बात करेंगे, बिले देके 500 मदर्से हैं, जिनको अंगान ये देते हैं, सरकार देती है, ये तो उसको ठीक कर लेंगे, बिल्कुल स्वागत है, लेकिन जो 26,000 सरकारी स्कूल आपने बंद कर दिये, उसको ठी कर लीजिए वहां पर बिजली पहुचा लीजिए वहां कम्प्यूटर पहुचा दीजिए वहां समय से अच्छा देखिए छे महीना हो गया ये किताब नहीं पहुचा पाए सरकारी स्कूलों में स्वेटर नहीं दे पाए जूता नहीं दे पाए मोजा नहीं दे पाए पेंसिल से नमाजेंगे और मदर्सों को जो सिख्षा का केंद्र है उसको ये नफरत का केंद्र बनाएंगे और अपनी राजिती चपकाने की कोशिश करेंगे भाई अभी साही जातरों ने नीट कौलिफाई किया है अभी हाल की सूचना है जी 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 और जब बहतर चातर बहतर कर रहे अगर उनको और बैतर करने की पहर अगर सरकार कर रही है तो दرद कैसा गुर्णल मैं आपकी चैनल से माध्यम से कहना चाहता हूं कि प्रवक्ताबाच्पासाब के बोल रहे थे तो मैं उनका वेलकम करता हूं लेकिन यहां पर उनकी करनी और कत्री में बहुत फर्क है आपक पीचर को जो अभी आप कहा गया हमारे भाई ने बताया कि सिर्फ उनको कहने की बात है कि उनको पैसा मिल ला है कुछ नहीं मिल ला है मैं बता लो जैसे के तैसे चलना है और सिर्फ वो चंदों के ब्याइब पर चलना है इससे पहले सापा गरबन ने भी कहा उन्होंने भी कु कहना चाहता हूँ क्या ये अपने उस से थोड़ी ना देंगे पाकिट से ये तो हमारे इस पे हक है हम भी जीस्टी बरते हैं हम भी देश के नागरिक हैं मुझे भी मुझे भी मुझे जो और स्कूलों को मिलती है एड मिलती है वो मैं कहा दूं सरस्थी शिशु मंदिर को भी हमारे भी मंदर से को भी एड मिलना चाहिए लेकिन एड कैसी हो कि नियत के साथ हो ये नहीं है कि साथ आप इलक्शन आ रहा है बिलकुल नियरस्ट है ये लोग अपनी उस मूल भाती पे बात नहीं करते हैं कि सिच्छा के उपर क्या चला है इस किसको स्कालर मिल लही है या क बच्चों के पढ़ाई से क्या हो रहा है या किसको क्या मिल लहा है बच्चों को नोख्रिया किनी दी गई या किसके एकॉण में 15,00,000 रॉपई अभी भी विए या भी भी हम भी टटोल के रहे थे कि शैद 15,000,00,000 मेरे एकॉण में आ गया हो सिच्छा की ये लोग बात नह करते हैं महीगाई के लिए यो लोग बात नहीं करते हैं आखिर ये लोग क्या बात करना चाहते हैं इनको इसी टाइम में मदरसे का ये दिखा है ठीक है तुम्हारी नियत अगर आ है करनी कतनी में फर्क नहीं तो ये आप लाएं है जियो अब ये बताइए सर्वे कि मैं ये नहीं कह रहा हूं सर्वे में आपकी नियत सही होनी चाहिए इससे पहले भी हमारे से साड़े पाफ पंसो साथ चल लेते मदर से किसे लोगों को बिटर्मिला बताइए नियत इनकी ऐसी होनी चाहिए कि एलक्षन है और इनको हिंदु मुस्ल मानू के लिए इसना हिसमें कर रहा हूँ होगा कुछ नहीं सहाब बस कहेंगे ज़रूर ये लोग ये लोग काम जो है कम करते हैं जैसे कि आप पिछले जैसे मनमोहन सिंग हमारे देश के पूर परधान मंतरी थे वो बोलते कम थे लेकिन काम ज्यादा करते थे लेकिन हमारे इस वक्त देश के प्रधान मंतरी नरंदर मोदी जी हैं वो काम जो बहुत कम करते हैं लेकिन बहूलते हैं बहुत शाहाब है तो वही मैं कहता हूँ कि भाजभा का काम है बोलना ज्यादा उकाम करना तो मैं इसी लिए कह रहा हूं कि इनकी पूछ लिजे लूज नहीं करना पर इतना चारीक्रम ला रहे हैं आप उसमें आप विश्व मिला दिया तो यह काम खतम हो गया नहीं बाई पर यहां पर है कि अगर तुलना करें तो हमको तुलना भी करनी पर यह कि जो हमारे अनुजान सरकार से मिल रहा है उन मदरसों की बाँ बाउर जान नुजान की दे धे हैं एक बात बताइए है जो जो पहले से चल था Oh बड़ खेम तो कस जमाने से चल लेकि आबी तक कि आप बड़ स्पके आगे नहीं गहें या वह लूग अब बड़े above A मुझे ये तो बहुत अच्छी बात है कि आधुनिक तोर के तरीके से आना चाहिए और कम्प्यूटर साइंस का क्लासे सोना चाहिए मैं इसका वेलकम करता हूं लेकिन इसमें आपकी नियत सही होनी चाहिए अच्छा नियत तो साही सा बताएंगे हमासा बर्पत्र का रूब में आमर भाई जोड़े हुए आमर भाई सबका आपने डिस्ट्रिकोर सना सबके अपने परी चर्चा है आपका ने दरिया क्या है बहुत बहुत शुक्रिया लोग जी आपने मुझे इस चर्चा में शामिल किया देखिए एक बात तो बड़ी साफ निकल गया ही सबकी सुनने के बात के मनशा और नियत देखिए एक बात समझेए सर्वे कराएं सौगत है हमने कभी किसी बात का विरूद नहीं कहा सरकार ने जो कहा मैंने उन्हें का लोड़ी स्विकर उता लिये मैंने भी उता लिये लेकिन बड़ा सवाल ये कि अभी दो ले हो गए सेंटरल कुर्मिन्ट बने हुए मोदी जी का एक नारा था कि मैं मुसल्मानों के मदर्से के बच्चों के हाथ में एक में कुरान और एक में लेपटाप देखना चाहते हैं उसकी भी कोई सूची इनके पास नहीं है सिर्फ लफाजी औ छलावा खैर जाने दीजे तेसरी बाद चेसा लोगए दसऑार थे यहां पर अगरétaप अगर मुझे पहले दस 000ओर रुपे दे यह उसके महीने बाद दो महीने बाद छे महीने बाद अगर हिसाब मांगें तब तो जायज बनता है आपने मुझे दस रुपे दिये नहीं हूँ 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 बगएर सरकारी अनुदान के आप उनमदरसों की जाज नी करारा रहा है जिन को एड़ दे रहे हैं. आप उनमदरसों की जाज कि बात करें जिसको आप चवन्ली उपर हो गए उनके सेली आप देनी पाए बड़ा सवाल है जैसे हमारे भी आम आदमी पार्टी के पर वक्ता जोने बहुत अच्छे ची बाते कहे जी मरी तविए खुश हो गई और साहिए सर्मानी चाहिए सर्कार को और बहुत अफसोसनाग बात है कि तमाम प्राइमरी स्कू रहे हैं कि देखो हम इनको परचान कर रहे हैं तो इस से बहुत यह सब चीज़ें जी बहुत दुनों नहीं चलती है और एक बात मैं और इंपॉर्टन आपको बतादू के 21 करोड़ रुप्या सेंट्रल गॉर्मिंड ने दिया था अलप संक्यक एजूकेशन के लिए जी वो सारा रुपिया वापस हो गया इस से जादा शर्मनाक और अफसोस पर यहां पर साही साथ करोड़ों का जो अनुदान मिला है कहां मिला उसकी जानकारी तो निकालनी पड़ेगी ना आपने जिया यही तो मेरा सवाल है कि दो 10 करोड़ रुपय जो अनुदान का यह वो वाप ना वापस हो गया आए जो शाही जी करे रहे चकाहिए मैं इनिकी बात प्लड़ रहा हूं जो पिछली परमुक सची नाम तो नहीं पाहर हुँरूं नहीं जान पार हुरूं लेकि नाम उनका हमान्जू था पूर परमुक सची बैप तो कोई लेड़ी हैं उन्होंने वापस कर दिया जो बिल्कुल फाइले तयार थी और वो उनका किलियर था कि बस खाली उनको पैसा देना है करोड का जो अनुदार आया है तो आप सुन लीजे इस देश में भी जो मुसल्मान संपन है वो जकात निकालते हैं वो जकात के पैसे से मदरसे चलते हैं और नीजी पैसे चलते हैं वो ठीक कह रहे हैं कि बिदेशी आया तो उनके पास कोई सूची हो तो बताएं दस अधार करोड़ आ गया है तो सीधा-सीधा इनको बता रहा हूं कि इनकी संकार ने 10 करोड़ एकीस करोड़ उपिया था वो अ बताएं कोई सूची है आपके पास कितने टीचर दिया आपने चार साल से उनको तंखा ने मिली साड़े चार साल थे तीन जो बिल्कुल इमरान भाई ने ठीक बात कही है कि उसमें सारे मुस्लिम नहीं है टीचर उसमें अधिकांस बलके आदे से ज्यादा गहर मुस्लिम है और यह ढूट बोला जाता है यह से आप जालों माल पर असी परसेंट मुस्लिम हैं बीजेपी नहीं को खुली चूट दे रखी अरजिकता पहलाने की उन्होंने लूलु माल को बहुत गदर काटा थे तो सचाय कब सामने आई कुछ दिन बात आई लेकिन आई तो सक्त अब आई पर आई तो कही ने कहीं चलक रहा है और वह समाजवादी पाटी शुरू होकर अच्छा आँ पर पूछो तो सिक्षा पर पूछो तो जेल पर पूछो तो घर पे यह सब करते हैं वह लेकिन जो दो एक मुस्लिम स्कालर मैं देख नहीं पा रहा हूं जी सबसे अंत में जो आवरी बरस पत्कार रहे हैं जी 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 पढ़िया चीजे कहा तो कैसे आता है, क्यों आप चन्दा चन्दे के फैसे पर जो है, तो मैं कुछ बताना चाहता हूँ कि जकात का पैसा आता है, जकात का पैसा जो है 8106 करोडे का जी, और उसके बाद फितरह से 932 करोडे का डोनेशन आया, पारासो करोडे रुपे जो के बाद चमणा बेजकर विए 10 हजार क्रोड टोटल थी औहां दो सब नंपốn किसी को पानी पिलवा दे किसी को जो है दरी खरिदवा दे कोई मस्तब नहीं यह सब का हिसाब होता है और सबका एक सम्मानित बिम्हाग बना हुगा है तूसरा अभी सब लोगों ने बड़ा आमादी पार्टी का सिपारिस किया मैं आमादी पार्टी की बात करना चाहता हूं 15 से इनकी सरकार आई गया है इमामों के मसीहा है यह लोग उस्टी करन के जो फर्मा बर्दार है हमारे सामने मैं सिर्फ आप अपने जो है सफा के प्रवक्ता महदय को देख पा रहा हूं तो मैं बता दू आप लोगों से भी बड़े हैं आप लोग पीछे छुट गए हैं 15 से सरकार बनी है 3 करोन 18 लाग इमामों को दिया गया है सरकार के रूप में सरकार ने दिया है जूट मत बोलिये सरकार ने दिया है तो पीस में नौ करोन 24 लाग हो गई तर्खादी गई थी और आप तक 28 करोन 6 6 लाग केजरिवाल जी इमामों पर लुटा चुके हैं और RTI का हिसाब मेरे पास है, RTI बोल रहा है। कि सरकार कहीं भी हो चाहे केंदर सरकार हो या उत्तर प्रदेश की सरकार हो एक भी काम इलों को दर्द हो रहा है ना हिंदु मुस्लिम हम कर रहा है कुछ नहीं यह लोग कहते हैं और सिर्फ आरोप लगाना इनका काम है आज उत्तर प्रदेश में कोई भी काम जो हुआ है कानू बुली चुट है कहीं कोई मना नहीं कर रहा है लेकिन जो काम हो रहा है वो काम जो है सारा कानून सम्मत हो रहा है चाहे हो पुल्डोजे चलाने से लेकर हो और यह दर्द क्यों हो गया है भाई होने जीजिए सर्वे कराने में अगर SDM बेसिक सिक्षाज कारी और जिलाल सख्या कलेंड कारी जाकर तीनों की टीम वापर हर तवसीलों में अगर सर्वे कर रही है तो दंद किस चीछका है जो हमेशा नजरे चुराता है और दूसरे पर आरोफ लिए और यहां पर एक सवाल ये भी अमरारमाई बोल लाए थे कि शिच्छकों को बेतन नहीं मिला है आमर भाई बोल लाए थे च्छे साल से किसी भी मदरसे को अनुदान के शिच्छ में सामिल नहीं किया गया है तो साबिलिवाई वोор लाया थे शांण था जगी ठाया थिगgsट े ज हो सकता हा कुछ मदर्थे जो जगाआत के पैसे से चल रहे बहुत चांदार चल रहे हैं वोच कलें म्हलें सुआदार नहीं किराइया था यह सवाल है पचा शाही जी, मेरा एक सवाल है, शाही जी, अब बोले किया अभर बात कोई लेज़िए अगर ये मदर से जकात की पैसे चलनें इससे आप का परशानी है? आपकी परशानी बता दिए दरा साथ. ही एक करफा इन पढ़ेगा घबाऊ और जाब छेटेशा देना पढ़ेगा जबाद देना पढ़ेगा मिल्कूल डिये अपना वदो दीजे है कानून अब लागू यही एक तरफा पांगा है जब देना पढ़ेगा जहां निश्वाब देना पढ़ेगा अब्हप करते हैंगे गणिये लिद्ली में आपके प sufficient किल अगयेa इंडिशतान में आप हो नहीं चलेगा तोस्पी करें धी है निजरभाय कुछ करना जाए ट परफ्जा जैसे यथा राजा तथा प्रजा जैसा हम आउ सरकार आश्र हम प्रस्था करेगी तहम तूसरे पर पफछ पर अबल करें पर ते अ-व्हों करें प्रफियाः एक पूछना चाहता हूं कि प्रियम केर फंड करेंगे अधियाई को लेके बैठे हैं मैं पूछना चाहता हूं कि उसमें कितना चंदा आया और किसमें खर्चा किया गया है फिर आप छोटी सी ट्रस्ट तमाम मदर से और तमाम जकात का हिसाब पूछो लो बिल्कुल हमें लगता क कोई देनगे समाना नहीं करेंगा प्रधान बंत्री जी सरकारी खजाना था अधि-टॉर बनाया गया उस निजी फिद्वें प्रधान मंत्री ने और किसे पार्टी के कितने का रहले बने हैं कि इसका जवाब यह बताइए आपके सरकार थी तो आपने किंद्रे मनरसों को जो है अनुदान सूची में सामिल किया था आप नेकर द्वारा पहल की गई थी क्या ऐसी जिश्चीत रूप से अभी मैं उसके पुरे आपने रखोंगा जो भी संभा मदद होती है वो जाती है और उर्दू से चंगों की बढ़ती करने का उर्दू से चक नहीं मतरसे में कितना अनुदान सुकी में सामिल किया और मैं आप पहले मुझे इंसाल पूछने दीजिए राम मंदर की बाप नहीं हो रहे बादी जब होगी संभी संभी दान की बात होगी इनों ने जबाब दे ता हूं कोण गोटाला कर लिए राम मंदर में आप चलिए ठीक है इची बात है समाज माजी पार्टी के लोग अरे रुक जाहिए जवाब ले लूँ आपके सदन में तीन सांसद बच्चे गया हैं पांच से तीन ही बच्च गया हैं यहां पर ना जवाब भी लेगा और नो सवाल हो पाएगा हम लोग थोड़ी दिर चिलाएंगे और सांती से इसके बाद प्रेफंड हो और मंदिर हो एक दूसरा इस देश में न्याएले भी है आप दाखिल कर सकते हैं पैसा कहा गया कहा नहीं गया कहा आया अगर अगर तो जानने का आपको हक है आप माननी सर्बुचनेयाल है आप दाखिल करिए मिलेगा क्योंकि आपके जो रास्त्री अध्यक्ष जी है उनकी निस्था पर आपको सवाल उठाना नहीं चाहिए जिए जिए उनको भी कही है कि कुछ कहीं जाएं प्रिया लाकिल करें जरूर देग सरस्ती सिस्मंदिर हो सभी संविधान से चलेंगे राम मंदिर के चंदे का आना पाए हिसाब मंदिर बन जाने दीजिए सार्बजनिक रूप से हो कहा गया है कि सार्बजनिक रूप से सबको मिलेगा हिसाब और आप गोटाला गोटाला कहते हैं ये दिली में जो सराब बेच कि वो घूस देने वाला कोई सबूत नहीं अभी रिकार्ड नहीं हुआ होगा इस तरीके से वो खोखो मत खेलिए कि छूकर भाग जाएंगे आईए दमदारी से मैदान में आईए तेलिविजन पर ये सब बाते नहीं होती है दम हो तो आईए नियाले तक आईए ले चलिए ज आपको जमाब दिया है भागे लिक लिए आप ढ़ाय कहा रहे थे स्खाण पर आघा रहरे थे आप तो कोरिस्तान की बाउंडरी कणा रहे थे स्कूल की बाउंडरी करा रहे थे कि यह नहीं गुता है इस पूलों को प्राइमरी ठेगने करा रहे हैं आप भी कर सकते हैं अच्छी डिवेट करते हैं इसमें कोई दोरा नहीं पहले उन्होंने दिल्ली में इमाम की तंखा पर बात की जी तो इनको जानना चाहिए कि अर्विन के इत्रिवाल वो नहीं दे रहे हैं दिल्ली की सरकार नहीं दे रही हैं आद्मी पार्टी नहीं दे रही है वो दिल्ली का वख बोर्ट दे रहा है अच्छी डिल्ली का वख बोर्ट जो पहले इनके राज में या कॉंग्रेस के राज में करप्शन में डूबा रहता था उसके पास पैसे नहीं रहते थे अर्विन के जरिवाल के आने के बाद ये हुआ है कि इमानदारी वहां भी गई है आज दिली का वक्ठबोर्ड जो पैसे पा रहा है तो वो अपने हिसाब से चीज़ें को खर्च कर ला है हम कहेंगे कि जैसे आपने स्कूल बनाने के मामले में एस पूल को ठीक करने के मामले में आम आदनी पार्टी की सरकार का मसरण किया है वैसे वक्त बोर्ड को ठीक करने के मामले में भी कर ली जी अच्छा रहेगा दूसरी बात यह अभी तक करफशन की बात कर रहे थे अच्छा करफशन की बात कौन कर रहा है जिनके राष्टी अध्यक्ष जी कैमरे पर रिश्वत लेते हुए पकड़े गए वो बता रहे हैं कि आम आदमी पार्टी करफशन कर रही है अच्छा चलिए ठीक है इनकी बात मैंने मान लिया थोड़ी देर के लिए मैंने अक्सेप्ट कर लिया कि 144 करोड की शराब की लाइसेंस फीस माफ करने के लिए 30 करोड रुपए मनिश सौदिया ने खा लिये चलिए मैं मैंने मान लिया थोड़ी देर के लिए अब जरा साश्वनी शाही साब ये बता दें कि 10 लाख करोड रुपए का कर्ज माफ किया गया कर्पूरेट का उसमें नरेंद्र मोदी जी ने कितने रुपए की दलालिक आई पहली बात ये बता देंगा तर्ज माफ नहीं किया गया है प्रफ नहीं किया गया है प्रफ नहीं किया गया है पांच लाख करोड का जो कर्पूरेट का टैक्स माफ किया आपने उसमें कितने रुपए की दलाली खाई ये बताईए तीसरी बात जो कार्पूरेट जो टैक्स था तीस प्रफ नहीं कितने रुपए कि दलाली खाई मोदी जी ने ये बता दीजिए तो कुल मिलाक है जो पार्टी बताईए बंगारू लक्षमन पकड़े गया थे एक लाख रुपया लेते हुए रक्षा साओधे में तब जब किसी को दो लाग पांच लाग काम कर रही है अभी नीतेंदर भाई हमारे पूच रहे थे के पीम केर फंड के गया का? अरे हम बता रहे हो क्या हिसाब देंगे भाई? पीम केर फंड जो इकठा किया था वो विधायकों की खरीद फरोफ के लिए इस्तिमाल किया जा रहा है? सरकार घुराने और सरकार बनान किया जा रहे जबाब देंगे इना सबोट के मत बोलिये माफी पीरो जाकर लिखिसे माफी किसके मुर्खे मादा करते थे गटकरी जी से माफी कुछने को ने पर इस चार्टा था यह आप हमको मत बताईए की आप लोग जै वो उनी जन्याई हैं. आपके पूरवज माफी माफी मांगने का काम करते थे. शुपने का काम कि अंगरेजों से माफी मांगने का काम करते थे. जिनके पूरवजों के आरोबार रहा हो, माफी मांगना वाज हमको सब्सक्राइब आरे में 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 उसको भी देखिए और ध्यान दीजिए सबूतों के साथ आईए बजार में खड़े होईए और जूट फैलाना बंद कीजिए कि 10 लाक करोड माप कर दिया गया राइट आप करके 8 लाक करोड उनकी संपतियों से वसूला गया है ये माप नहीं होता है ये चीजे घुमाईए मत आप तो आज दिल्ली में जो है बिजली दे रहे पिरी 10 लाक करोड के हमजान के लिए क्टोरा लेकर क्यों किंदरों के पास हैं किंदों सरकार राइटेती है इतने हमने खरीदा अरे जुतों बेमानों की सरकार है दिल्ली जल्दी बात को सबसे बड़ी बात होती है कि तो हदार चौदा में मत्रब भारत देश आजाद हुआ है जब हमारे पीम नरंदर मोदी आए हैं तब देश हमारा आजाद हुआ है एक लिए कितने इनके वक्ताओं में कहा दूसरी बात कम से कम कुष्टी करण से तो आजादी हो गए हैं यह उन्नी सो से तालिस से लेके बात बैयासी तक के कितने इनके इसांस थे दो फिर्फ दो थे बंदा भी पूरा नहीं हो पाता था अब है और अच्छे अगर आपका अधुनिक मंदर से बनाना चाहते हैं तो सही नियत आपको लाना पड़ेगा और सही कारिक्रम को आपको फिर मैं करा रहा हुद रसाना पड़ेगा तो किसी भी आप उसको मत बताईए आप स्वागत करते नहीं करते यह ताईए सर्वे का स हैं आप इनकों इस पहले तंफा देटे आपने आपने मंदर में करोड़ वहां से अए कैन में इसकी बताएं गे अपना घटी एगा अ कुछ दिन पहले आपने देखा होगा कालोनि के बिधायक जी पूर बिधायक जी ऐसमें सब पॉक्ले गए है समासर अक्य पकड़े गए जमीनों के उसमें चल लई ये ठीका पकड़ा गया है अप्ना एफ्का योद्या कर देख लो पहले तो पकड़ा गया है अप्चा चोरी पकड़ाए गया है, आमर भाई की बार करना है, आमर भाई की बार नेना है, ठीक है ने हम पकड़ाए है, ठीक है नए मदर्सों अब धूर कि रहा जानकारी यहाई है, इसी मदर्से से रघुपती सहाय, फिरा गोरध़ी जो विश्विख्या शायरत है, वो निकले. इसी मदरसे दे पंडित आना नराइद मुल्ला निकले इसी मदरसे दे मुंशी प्रेम चंज निकले दरसल बात मदरसे के सर्वे की नहीं बात मदरसे को संदिक्ता की निगा से देखने की है मैं इनको बता दूँ कि मदर्सों में कहीं कोई जैसे अड़वानी जी ने एक बयान दे दिया था कि मदर्से आतंगवादी पर शच्छण केंद रहें उसके बाद जब उनसे पार्लेमेंट के अंदर इस सवाल का जवाब मांगा गया तो उन्होंने माफी मांगी हो यह का कि नहीं यह नयाय पूरवक नहीं है मैं एक चीज़ और दिखादू ही देखिए यह हमारे मदर्सों में नहीं होता है कि जो आप सरस्थी शिचु मंदिरों में तलवारों की और भालों की बंदू की ट्रेनि दी जाती है हमारे किसी भी मदर्से में आप चले आई हो जब मर दिया आप मेरा हाथ पकड़ियो ले चलिया कि इस मदर्से में तो मैं जिन्दगी भार आपके नहीं आपके बच्चों तक की गुलामी करूंगा इश्वनी जी आप किसी मदर्से में सिवाय पुरान पढ़ने कर वा दिल्ली में अभी पत्रकार को पीटा गया है मदर्से में चोड़िये कितनी नफरतें पढ़ाय जाती है पढ़ाय जाती है अभी पत्रकार को कम से कम नाम गिना दूँगा मदर्से के निकले हुएं को कि जिन्हों ने देश के लिए पनी चाती पे गोली काई है पीट में नहीं काई इस्वनी जी और जहां तक माफी की नाम है तो वीर सावार्व पंद्रा सालों में एक नाम गिना दीजिए अंग्रेजों से यह मैं लिकारा हूं कोर्ट गिंदर कागर महुजूद है नहीं यह सारे जितरे ट्विन टावर पर जाके जहाज लेके जो है कौन कूदा अफगानिस्तान से जो है कुछ पंद आखर जुद नहीं है पिंदुस्तान की बात कर दिये जांगरा खर जूद रहा है है तुछ दूद्धा नहीं कर दो एस जश्द वाले तुछ नहीं बोला है तो जूद नहीं है यह समय कम है समय कम है पुजिया स्वानी जी से पुछिना है, ये टुट टावर में जहाज लेके पुछिने वाले क्या मदरसे के विधार्थी थी, क्या भारत के, कितना घुबरा करोंगे देश को भाई कितने छूपे हो, कितने पाकटी लोगो आप लोगो, कि अधरसे पढ़ने वाले पचे थे क् इस रात कीपास कर रहा है। मनवादी देश को होते हुए ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है नहीं भाई ठीक है अधी पिर्दों है ठीक है ठीक है ठीक? अरे नहीं भाई पून्य आजाए ठीक है ठीक है Vergis? पुलिये नित्रमाई बोलिये, जल्दी बोलिये. जो है, वो भी मदर से कि किया बाते करते हो? वो उसके लिए उस लड़के के साथ बदाई की पात्रो सरकारे भी है, जहां पर वो पढ़ा है. पांगन तो आप लोग फैला रहे है. पांगन और जूट तो आप लोग फैला रहे है. चलेilot का का जोडने के बहुत धन्वार यहां पर चर्चा को सर्वेगां के ने की है고 यहां से हैं उनको बैतर किस तरह किया जाए मदर्सों में अगर सिच्छा में खामी है उसको बैतर कैसे की जाए दुरूस कैसे किया जाए चूंकि आगड़ बताते कि मदर्से की चात्र भी यहां पर मैनट कर रहा है और लगाता देश की पेठेस सिवाओं में सफल भी हो रहा है सब्सक्राइब करतीन रोटा है इलाल मजर सरब्सों के बदलाव पर कितना काम होगा यह बक्ष बताएगा पर एक बात स्पष्ट हो चकी है कि निकाय चुनाओं और दोजाद 24 को चुनाओं के चलते उत्ता प्रेस में जो राजनीती है वो चरंपर है और बेपच्छ के और सत्तपच्छ के आरूप त्यारूप का दोर ऐसे जारी रहेगा बस उम्मीद किया सकती है कि अगर कोई काम किसी बहतर मंसा के लिए किया जा रहा है तो उसका बहतर पढ़नाम भी सामने आना चाहिए और यह पढ़नाम भी आने बाले समय में सबको ड़िख जाएगा कि मंसा बहतर थी मंसा संडे पूरवक तो आज की चर्चा में अतना ही मुझी जर्नूती न आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार